था मरेगा नहीं, सिर्फ मारेगा। अपन को जब डर लगता है ना।
तब अपन बहुत मारता है।
तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। भाई साहब, आपको लग रहा है ना कि आपके पास पैसा बहुत ज़्यादा हो गया है और आपको क्या कहते हैं वेस्ट नहीं करना है, उन्हें कई अच्छी जगह लगाना है। तो मैं कहूँगा इस टाइम चल रही है नवरात्रि, तो आप वहाँ पर दान दे सकते हो। और आपके पास इससे भी ज़्यादा पैसा है, करोड़ों में, 200 करोड़ में, जो अभी मैं मूवी देख के आया हूँ, कौन सी, Ganapath, जिसमें 200 करोड़ रुपए वेस्ट करे गए हैं, ना कि यूज करे गए हैं, क्योंकि उस मूवी का कंटेंट क्या था I don't know. चलो उस वीएफएक्स और सीजीआई में ही गड़बड़ होती तो एक बार के लिए कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते। यस, हम हिंदी ऑडियंस हैं, नॉर्थ बेल्ट की मूवी है, तो यस हम इसे सपोर्ट करेंगे। और डिस्टोपियन एरा पे ये मूवी बनाई गई है, पहली मूवी है बॉलीवुड की, करते सपोर्ट, लेकिन सपोर्ट करने की वजह मैं मूवी में ढूंढ रहा था यार, कोई वजह मिल जाए कि मैं इसे सपोर्ट करूं, आगे जाके इसका और प्रचार करूं कि मूवी अच्छी है भाई, अच्छी है, जाके देखो यार, एक बार देखो। वीएफएक्स सीजीआई गंदे हैं तो क्या हो गया, स्टोरी लाइन गंदी है तो क्या हो गया। आदि पुरुष के वीएफएक्स मुझे आज अच्छे लगे भाई, उस टाइम पर मुझे आदि पुरुष के वीएफएक्स बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे, लेकिन आज अच्छे लगे क्योंकि इस मूवी में दिमाग का माँ हो गया, वही हो गया। जी हाँ बिल्कुल, जो तुम समझ रहे हो वही हो गया। पूरी मूवी की स्टोरी लाइन is वाहियात। एक्टिंग तो हमारे जो Tiger Shroff हैं, उनकी एक्टिंग तो आप जानते ही हो, तो ऐसा लग रहा था कि इम्प्रूवमेंट हुआ है, लेकिन वो हीरोपंती वाले Tiger Shroff याद हैं आपको, पहले वाले, वही हैं, वही हैं, सेम वही हैं। दूसरा वेस्ट कौन हुआ है यहाँ पर, Kriti Sanon हुई है। उनकी लास्ट मूवी आई थी मिली, उसमें इस बंदी को नेशनल अवार्ड से नवाजा गया था। और यहाँ पर इस एक्ट्रेस का जो मजाक उड़ाया है बाय गॉड यार, ठीक है, इंट्रो जब आई थी एक ही चीज़ बेस्ट लगी, जब इंट्रो हुई थी Kriti Sanon की, अमेजिंग हुई थी, दमदार हुई थी, हमें देखने को मिल रहा था यस बैडएस हमारी एक्ट्रेस कोई बॉलीवुड की आ रही है जो एक्शन में फाड़ने वाली है। और एक्शन की ही बात अगर करें तो ठीक है, एक्शन के मामले में एक्शन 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 ही देखना था तो यार कुछ एक्शन में नया डालना चाहिए था ना, क्यों? क्योंकि कल लियो मूवी आई है और भाई साहब एक्शन की जो औकात होती है वो कल हमने देख ली थी, that type of action. But वही एक्शन आप हीरोपंती में दिखा रहे हैं, वही एक्शन आप बागी में दिखा रहे हैं, वही एक्शन आप बागी टू में दिखा रहे हैं, कितनी फिल्में गिना दूं वही एक्शन से रिपीट करते हो। और इस मूवी में भी स्टार्टिंग में वही एक्शन चल रहा है, टीजर में वही एक्शन चल रहा है, ट्रेलर में वही एक्शन चल रहा है, अगेन एंड अगेन रिपीट वही एक्शन देखते देखते भाई हम क्या चूसे कुछ भी लग रहे हैं आपको, जो आपको हम वही चीज़ बार बार देखते रहेंगे तो यार this is not expected कि ऐसा हो जाएगा इस मूवी से। डिस्टोपियन एरा की मूवी थी, हाई बजट की मूवी थी, अच्छा खासा एक माइंडसेट किया गया था कि यार चल ठीक है, हम लॉन्डो के लिए भी एक मूवी आ रही है, मतलब नई जनरेशन के लिए, यंग जनरेशन के लिए, जो हॉलीवुड को मैचअप कर रहा है एक बार के लिए।
एक बार के लिए
बट ऐसा क्या मालूम था कि यहाँ पर ये सब कुछ देखने को मिलेगा जहाँ पर हम ऐसी उम्मीद लगा के नहीं बैठे थे।
नहीं बैठे
मतलब सिर्फ गंदी नहीं है ये मूवी, वाहियात वाला कॉन्सेप्ट ऐसे कह सकते हैं हम इसको।
नहीं है ये वाला कौन ऐसे कह सकते हैं।
वाहियात वाली चीज़ें हमें एक बार के लिए देखने को, एक बार के लिए नहीं बार बार देखने को मिलेंगी, यहाँ भी वहाँ भी।
यहाँ भी वहाँ कोई मज़ा नहीं भैया
स्टोरी लाइन बिल्कुल कोई मज़ा नहीं आया। अपना गुड्डू भैया, हम कौन उर्फ Tiger Shroff भाई साहब, शुरुआत इनकी होती है कहाँ पर, अमीर परिवार से हैं ये, अमीरी वाली दुनिया से इनकी शुरुआत होती है। छः सात लौंडियाँ इनके साथ सो रही हैं, हाँ I don't know कैसे ये मैनेज करते हैं वो वही जाने, लेकिन हाँ वहाँ से शुरुआत होती है। बंदे को एक्सेंट प्रॉब्लम पता नहीं क्या हुआ कि एक इतनी हाई सिटी से ये बिलोंग करते हैं और तेरे को मेरे को ये वाला छपरी वाला अंदाज मैचअप नहीं खाया, वहीं फेल हो गए, है ना।
क्या हुआ? वाला अंदाज मैचअप वहीं पे
दूसरा कि एक आध जगह पर तो ग्रीन स्क्रीन हटाना ही भूल गए ये भाई, ऐसी भी चीज़ें देखी जा रही, मतलब इतनी बड़ी मिस्टेक्स, 200 करोड़ बजट की ये मूवी और वहाँ पर इतनी माइनर सी mistake, I don't know कि इन्होंने दोबारा से उस चीज़ को देखा कि नहीं देखा, शायद इन्हें भरोसा ही नहीं था अपने कंटेंट को लेकर कि भाई ये कुछ करने भी वाली है।
बड़ी minor
और बाई गॉड इन्हें अगर भरोसा होता तो ये प्रमोशन भी करते, और प्रमोशन इनकी तरफ से कुछ देखने को नहीं मिल रहा था।
भरोसा होता नहीं मिल
दूसरा मेकर्स की हिम्मत यहाँ देख रहे हो कि एक वाहियात कंटेंट बनाकर इन्होंने सेकंड पार्ट का अनाउंसमेंट भी कर दिया है, तो I don't know कौन-कौन इसके लिए तैयार है।
यहाँ देख रहे हो बनाकर इन्होंने कर दिया है। कौन कौन ये तैयार
खैर हमारा तो काम ही यही है, तो आप वाहियात पे वाहियात चीज़ें बनाएं, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार के लिए हम ज़रूर जाएंगे देखने, क्योंकि हमें फिर आके ऐसे रिव्यू भी देना पड़ता है।
जाएँगे भी देना
दूसरा मसीहा टाइप अगर मूवी बनानी ही थी तो बाई गॉड अगर आपको, दूसरा अगर मैं व्यूअर्स से बोलूँगा कि मसीहा टाइप की मूवी अगर आपको देखनी है तो एक बार जाके Amitabh Bachchan की अजूबा मूवी देख लो, वो बेस्ट है, बहुत बेस्ट है।
बाय गॉड अगर आपको देखनी है तो एक बार जाके मूवी देख वो बहुत बेस्ट बार के लिए हमें वो कि यार ये एक आध चीज़ें तो फेक
एक बार के लिए हमें वो सब चीज़ें लगेगा कि यार ये एक आध चीज़ें तो फेक हैं, फेक होंगी भी क्यों नहीं, क्योंकि उस टाइम पर एडवांसमेंट नहीं थी। बट this time हम एडवांसमेंट से भरे पड़े हैं, हमारे पास एआई बहुत अच्छा है, हमारे पास मॉडर्न के जो टूल्स हैं भाई बहुत ही दमदार है।
एडवांसमेंट नहीं थी but this टाइम पड़े हैं अच्छा हमारे पास मॉडर्न
एक मैं कह रहा हूँ ना, नॉर्मल से यूट्यूबर्स का वीएफएक्स एंड सीजीआई वो बेहतर बना लेते हैं, तो ये इतना ज़्यादा बजट खर्च करके I don't know इन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, वो आप खुद देख लेना मूवी में।
मैं कह रहा हूँ का बना लेते हैं तो ये बजट खर्च क्या नहीं किया।
अगर इसके बाद भी आपको मन कर रहा है कि यार जाएं मूवी तो देखें, ये तो पागल है बोलते ही रहेगा, है ना, तो एक बार जाए एक्सपीरियंस लें, मज़ा आएगा, वो आप निर्णय करना।
अगर इसके बाद यार जाए बोलते रहेगा तो एक बार एक्सपीरियंस आपने
दूसरा वही मसीहा टाइप का एक कॉन्सेप्ट इन्होंने रखा है, अमीरी गरीबी की एक दीवार है, एक कोई ऐसा कोई वॉर हुई होगी जिसकी वजह से अमीर जो बहुत अमीर हो चुके हैं उनकी अलग दुनिया है, गरीब जो बहुत गरीब हो चुके हैं उनकी दुनिया अलग है, अमीरों का गरीबों पर कब्जा है या फिर उन्हें अपने इशारों पे नचाना चाहते हैं, वो चीज़ है।
एक दीवार है गरीब गरीब हो चुके दुनिया अलग है। चाहते हैं वो
एमएमए फाइट्स, रिंग फाइट को यहाँ पर मेन हथियार बनाया गया है।
बनाया।
देखो रिंग फाइट तो हमने सुल्तान में भी देखी थी, लेकिन वो चीज़ बिल्कुल अलग थी। रिंग फाइट हमने ब्रदर्स मूवी में भी देखी थी। तो अगर ये लोग चाहते, अगर यही दिखाना था तो भाई साहब आप सिंपल कॉन्सेप्ट रख सकते थे ना।
में भी देखी थी। यही दिखाना था तो भाई साहब सिंपल कॉन्सेप्ट रख सकते
इतना डिस्टोपियन एरा, इतना हाई मेंटलिटी का जो कॉन्सेप्ट आपने पहले ही तैयार कर दिया, उसके बाद फिर आप झुंझुना पकड़ा रहे हो तो फिर यहाँ तो गड़बड़ होगी ही, और वो गड़बड़ आपने खुद देख ली है, आपको भी उस चीज़ का रियलाइजेशन हो रहा होगा।
मेंटलिटी का जो कॉन्सेप्ट आपने पहले ही तैयार कर झुंझुना पकड़ा रहे हो तो फिर यहाँ ये वो गड़बड़ आपने खुद देख ली है, आपको इसका रियलाइज हो रहा होगा।
तो गुड्डू प्यार हो जाता है तो अमीरी की दुनिया से वो गरीबी में रहना पसंद, मतलब गरीबी वाली दुनिया में रहने की चॉइस करेंगे, और वहाँ से ये मसीहा गुड्डू गणपत के रूप में आगे निकलेगा।
तो प्यार हो जाता है। अमीरी की गरीबी में रहना दुनिया में रहने और ये मसीहा गणपत के रूप में आगे निकलेगा और कहाँ पर जीतेंगे, गरीबों का हक एमएमए फाइट्स वाली दुनिया ने जो ये कॉन्सेप्ट चुराया किस लिए चुराया?
और वो चीज़ कहाँ पर जीतेंगे, यह गरीबों का हक कहाँ पर जीतेंगे, एमएमए फाइट्स में। अमीरों वाली दुनिया ने जो ये कॉन्सेप्ट चुराया वो किस लिए चुराया, वहाँ पर जुआ सट्टा अपना पैसा बनाने के लिए।
पैसा बनाने के लिए।
तो ये बंदा वहाँ नीचे से फाइट लड़ते लड़ते आगे जाएगा गरीबों के हक के लिए।
तो ये बंदा वहाँ नीचे से फाइट आगे जाएगा गरीबों के हक के लिए।
दूसरा ट्रेनिंग के पार्ट में चलते हैं। Tiger Shroff पहले से ही सिक्स पैक एब्स बॉडी सब कुछ है उस बंदे के पास, और एक मोमेंट वहाँ आया था कि यार इस बंदे से पुशअप्स नहीं हो रहे थे।
Tiger Shroff पहले बंदे के वहाँ आया था कि यार इस बंदे से पुशअप्स नहीं हो रहे थे।
इमेजिन कर सकते हो बिना पुशअप्स के आपकी चेस्ट बन गई है, बिना पुशअप्स के आपके सिक्स पैक एब्स हैं, आपकी मसल्स है, और यहाँ पर इस बंदे से पुशअप नहीं हो रही है।
इमेजिन कर सकते हो बिना पुशअप्स के आपकी बन गई है, बिना पुशअप्स के आपके एब्स हैं, आपकी मसल्स है, और यहाँ पर रही है, मतलब स्टार्टिंग ऐसी कर रखी इन्होंने ट्रेनिंग।
मतलब <laughs> स्टार्टिंग ऐसी कर रखी इन्होंने ट्रेनिंग की। तो इमेजिन कर सकते हो आप क्या है स्टोरी लाइन इसकी, I don't know.
इमेजिन कर सकते हो आप क्या है story line I don't know.
Vision director का क्लियर था कि नहीं था पता नहीं, ज़बरदस्ती ऐसे लग रहा है कि इनको ऊपर थोपी गई है मूवी।
Director का क्लियर था कि नहीं था पता नहीं, ऐसे लग रहा है कि ये मूवी भाई मूवी बनानी है
भाई साहब तुम्हें मूवी बनानी है, क्यों? क्योंकि एक्शन के नाम पर चूतिया बांटा जा रहा है और काटा भी जा रहा है, तो हमारे पास Tiger Shroff जैसा बंदा है।
काटा भी जा रहा है, ऐसा बंदा
तो इसके बाद आप लोग मूवी देखने जाएंगे तो जयराम जी की आप जाइए देखिए और मज़े लीजिए।
और मजे लीजिए।
बाकी अगर आपने मूवी अभी तक देख ली है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स पर हमारे साथ एक्सपीरियंस अपना शेयर कर सकते हैं।
अगर आपने अभी तक देख लिया तो आपका एक्सपीरियंस कैसा है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स पर हमारे साथ अपना शेयर कर सकते हैं।
मिलते हैं अगली वीडियो में।
अगली वीडियो में जय।
जय हिंद।